नमस्कार स्वागते हैं आपका टीसी बोटिक में इस वीडियो में हम कफ की डिजाइन बनाएंगे शाट कई कफ की तो कफ यहां पर लिया है हमने धाइंच चोड़ाई में लंबाई यहां अपने हिसाब से ले सकते हैं जितनी भी चाहें क्योंकि कालर के हिसाब से आपको इसकी चोड़ाई है और जो है लंबाई यहां पर पौने दो है यतनी भी लगए कि उतनी लगाएंगा बाकी हटा देंगे बाद में उसके बाद हमको क्या करना है सिंपल सा इसको चिपका लेना है प्रेस से इन दोनों को और यह जो नोक ऐसी हमने काटी है यह सामने की जो प पेस्टिंग डालेंगे तो ज़्यादा मोटा पनिया अहां पर आ जाएगा उसकी बाद आपको इस तरीके से इसको बना लेना है अब इसको चांट के पलेट लेना है सिंपल सा मार्जिन ज़्यादा ना रखें बस थोड़ा सा रखें आधे पैर का उसके बाद किसी नुकिली जिस से इसके नुक निकाल लेना है अब अब लपकी स्लाइस पर लगा देंगे तो यह हमारी यह कंपलेट हो गई दूसरी चीज अब हमको यहाँ पर हमने कंट्रास कपड़ा लिया है पैपिन के लिए तो इस तरीके से हमको इसको कंट्रास कपड़े को नीचे रखना है और जितनी भी चौड़ी आपको पैपिन निकालना हूँ तो यहाँ पर हम दो सूत की निकाल ले हैं तो यहाँ पर हमने पेश्टिंग के उपर सिलाई लगाई है दो सूत की बाकी का जो मार्जन है उसको हमको जड़ तक छांट देना है पेश्टिंग के क्योंकि हमने सिलाई तो लगा दी है तो इसलिए अब जड़ तक छांट देना है तो कुछ इस तरीके से हमारा ये आया है तो देखिए पैपिन हमारी निकल लाई ही लेकिन अभी साइटों में रहे गई है अब हम क्या करेंगे इस कपड़े को काट लेंगे मारजन छोड़के उसके बाद हम क्यास में इसको पैपिन को निका लेंगे तो बही हमको दो सूथ की यहाँ पर क्यास में भी सिलाई लगानी है कपड़ा को नीचे रखके तो ये अपने इस तरीके से निकाल दी सिंपल सा इसको भी मारजन निकाल के इसको खटा देना है इधर साइड में भी हम इसको निकाल लेंगे ऐसे ही तो ये हमारा काम हो गया अब हमको क्या करना है इसमें नाकून बेगरा लगा के अच्छे से साफ कर लें चाहें तो प्रेस लगा लें उसके बाद हमको यहां पर सिलाई लगा देना है जो कि हम कफ बनाते समय लगाते हैं पायर की बागी का जो फालतू का मारजन निकाल इसको छाट देना है और यह हमारी पैपिन बेगरा कम्पलीट हो गए अब यहां से हम नापते हैं देखें आट इंच है तो इसका बी संटर हमको बनाना है क्योंकि भो हम इसकी जो नोक टाइप के जहां पर बढ़ने लगेगा भो हम लगाएंगे तो यह संटर बन गया इसको इस तरीके से हमको रखना है ऐसे रखने के बार आपको इतना बड़ा आपको इसको रखना है तावीच को उतना रख सकते हैं तो यहां पर हम पाउन इंच का रख रहे हैं उसके बाद स्लाई लगा देना है ऐसे इसको रोकने के लिए जब तक अब हम गया करेंगे नीचे हमको कपड़ा रखना है मेन और अपना कफ जो है जैसे बनाते हैं वैसे ही बना देना है तो पेस्टिंग के किनारे पर जैसे कफ में स्लाई लगाते हैं ऐसे ही आपको लगाने हैं पेस्टिंगों पर स्लाई नहीं लगानी है अब यह स्लाई लग गए अब हम आपको छाट देना है मार्जन जितना भी आदे पेर का सिर्फ रखेंगे उसके बाद पेर का यादर मार्जन रखेंगे क्योंकि कप चड़ाना है तो इदे साइड में मार्जन छोड़ना पड़ता है बीस अंडर का कुटका लगाएंगे अब इसको पलट लेते हैं तो नूके यहाँ पर कम कर देंगे ताकि अच्छे से हमारी यहाँ पर बैठ है अब देखे कितनी फिनेसिंग के साथ यह हमारा कप कम्पलीट हुआ अब इसमें सिलाई लगा देते हैं यह जो सिलाई है आप बाद में भी लगा सकते हैं आप पहले भी लगा सकते हैं पैपिन गुपर ना चड़ है इसकी जड़ में पैपिन के आपको सिलाई यह लगानी है अब यह डिजाइन आप कालर में भी डाल सकते हैं जो कालर होता है ना कफ में डाली है तो कालर में भी डाल सकते हैं उसके बाद आप क्या करें यहां पर हम बटन टाकेंगे जो कि अच्छे वाले आपको बटन सट में लगाना है तो उन्हीं में से एक जो है बटन यहां पर भी टांक देना है ताकि जब कफ पहने तो सामने एक फैसन सी डिजाइन आए अगर कोट बगेरा पहन रहे हैं और नीचे आप कब यहां पर कफ दिख रहा है क्योंकि थोड़ा सा कफ दिखता है ना कफ कोट जब पहनते हैं तो उसमें एक लुक आएगा डिजाइन अच्छी सी देखने को लग करने अब आपको ऐसे चड़ा देना है आस्तिन को